ये कहानी एक ऐसे लड़की है जिसमें उसके परिवार वाले उस लड़की का रिप करते हैं साथ ही उसको अलग-अलग तरीकों से टोर्चर भी करते हैं जिसे देखने के बाद आपका दिमाग खिल जाएगा और आप भी कहोगे कि बंद कुरोई से इस फिलम में एक डेविड नाम की लड़की रहने आती है मैग की भी एक अलग कहानी कुछ से में पहले एक कार अक्सिडेंट में उसके पैरेंस की मौत हो जाती है जिसमें उसकी चोटी बेहन सुजैन डिसेबल हो जाती है और तब से मैग और उसकी बेहन सुजैन उसकी अंटी रूत के घर रहने लगत इसले में सारे आसो अराम पाना है रुत मैग और उसकी बैट सुजान को सुरू से पसंद नहीं करते थी कई बारतों वहाँ उसको वैस्से कह कर बुलाते थी और उसको खाना भी नहीं देती थी वहीं मैग और डिविड एक दूसरे के करीब आने लगते हैं और मैं डिविड को रुति को सुबक सिखाने के लिए उसकी चोटी देती है और उसको निवस्ट निवस्टर करके अलग अलग तरीक असे मारने लगते है जिसके बाद ये सारी बात मैग पुलिस को बता देती है लेकिन पुलिस इस बात पर ज़्यादध ध्यान नहीं देती और फिर मांसे चल जाती है ये बात जब रूट को पता चलती है तो रूट उससे दुबारा बदला लेने के लिए मैग को रस्यों से बांध देती है और अलग अलग तरीकों से टोर्चर करने लगते हैं जिसे देखने के बाद आपका दिमाग खेल जाएगा क्या मैग अपने आपको बचा पाएगी क्या डेविड अपनी दोस्त मैग को इस मुसिबत से बचा पाएगा या नहीं और उसके बाद उसकी बैंस सुजयन का क्या होगा जानने के लिए देखने होगी आपको यह मुवी दगल्स नेक्स्ट दूर